Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 22 जून तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए मिलेगा। सेशन की शुरुआत करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, Current Affairs Funda अपनी टेंथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहा है और इसी मौके पर आपको हमारे जनरल अवेयरनेस कोर्स पर फिफ्टी परसेंट ऑफ हम प्रोवाइड करा रहे हैं। आपको बता दें, ये जो पीडीएफ महा पैकेज है, इसमें हम आपको daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF provide कराते हैं। साथ ही सेक्शनल टेस्ट भी आपको इसमें प्रोवाइड कराते हैं, तो सेक्शनल क्विज आप इसमें अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो एक बार अगर आपने हमारे Current Affairs पढ़ लिए, उसके बाद फिर इन क्विज को अटैम्प्ट किया, तो यकीन माने आपका Current Affairs सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे अपने आने वाले एग्जाम में। और आप चाहे तो अपनी मोबाइल एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं, जो Current Affairs Funda ऐप की मोबाइल एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं, या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। और कोई भी आपका एग्ज़ाम होगा, चाहे वो बैंकिंग का हो, एसएससी का हो, रेलवे का हो या फिर स्टेट पीसीएस हो, हर एग्ज़ाम्स के लिए हमारा पीडीएफ कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप को इंस्टॉल करना है और लॉगिन करने के बाद आप ये कोर्स बाय कर सकते हैं। लिमिटेड टाइम ऑफर है, फिफ्टी परसेंट ऑफ। आज तक कभी हमने फिफ्टी परसेंट ऑफ नहीं दिया है, तो इसका आप जो है फ़ायदा उठाइए और पीडीएफ पैकेज आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। तो आगे बढ़ने से पहले क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं। इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। पूछना है कि फ़िलिस्तीन के प्रधानमंत्री कौन हैं, who is Palestine's prime minister. Options हैं ओसामा हमदान, महमूद अब्बास, मोहम्मद मुस्तफ़ा या फिर मोहम्मद सताए। तो जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Where is the Vadhavan port project located? पूछना है कि वाधवन बंदरगाह परियोजना कहाँ स्थित है। सही आंसर ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। आपको जानना चाहिए कि यूनियन गवर्नमेंट ने छिहत्तर हज़ार दो सौ करोड़ रुपए के बजट से तैयार होने वाले all weather greenfield deep draft major port के डेवलपमेंट को मंजूरी दे दी है। ये जो डीप ड्राफ्ट मेजर पोर्ट आने वाला है ये वाधवन महाराष्ट्र में बनने वाला है और इस प्रोजेक्ट को कंस्ट्रक्ट किया जाएगा वाधवन पोर्ट प्रोजेक्ट लिमिटेड और महाराष्ट्र मैरीटाइम बोर्ड के द्वारा। जो ये वाधवन पोर्ट प्रोजेक्ट लिमिटेड है ये एक स्पेशल पर्पस व्हीकल है जिसे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट अथॉरिटी द्वारा तैयार किया गया है। तो इसमें जो वाधवन पोर्ट प्रोजेक्ट लिमिटेड है उसका जो शेयर होल्डिंग होगी वो सेवेंटी फोर परसेंट होगी, वहीं महाराष्ट्र मैरीटाइम बोर्ड की ट्वेंटी सिक्स परसेंट शेयर होल्डिंग होने वाली है।
और ये जो वाधावन पोर्ट है इसको all weather greenfield deep draft major port के तौर पर बनाया जाएगा वाधावन पालघर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में। जब भी कोई प्रोजेक्ट ग्रीनफील्ड के तौर पर तैयार किया जाता है, इसका मतलब उसको फ्रॉम the scratch develop किया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए कोई एयरपोर्ट है, ठीक है, तो एक होता है ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट, एक होता है ब्राउनफील्ड एयरपोर्ट। ब्राउनफील्ड का मतलब पहले से ही कुछ स्ट्रक्चर वहाँ पर है, ठीक है, उसको सही करके एयरपोर्ट दोबारा बना जा रहा है। ग्रीनफील्ड क्या होता है, दोबारा से ज़मीन ली है बिल्कुल, है ना, और बिल्कुल न्यू रखी गई है, तब उसको तैयार किया जा रहा है, उसको बोलते हैं ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट या greenfield project. Who is the Union Minister of Women and Child Development? केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है अन्नपूर्णा देवी। आपको जानना चाहिए कि Union Minister of Women and Child Development Annapurna Devi ने अपना कार्यभार संभाल लिया है as a ministry, as a minister of women and child development. आपको जानना चाहिए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है लोकसभा में, कोडरमा झारखंड से। साथ ही सावित्री ठाकुर ये यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं in the ministry of women and child development. देखिए मैं आपको डेली एक क्वेश्चन ये जरूर कराता हूँ यूनियन मिनिस्टर वाला, ठीक है, क्योंकि अगर आप एक साथ पढ़ेंगे तो थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है, याद नहीं रहता है। तो डेली मैं आपको एक एक मिनिस्टर कवर करवा रहा हूँ, तो आप साथ साथ इसको याद रखते जाइए। Who headed the one man committee that made recommendations regarding caste indicators in Tamil Nadu schools? Tamil Nadu के स्कूलों में जाति संकेतकों के संबंध में सिफारिशें करने वाली एक सदस्य समिति की अध्यक्षता किसने की? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा जस्टिस के चंद्रू। देखिए एक वन मैन कमेटी बनाई गई थी तमिलनाडु गवर्नमेंट द्वारा और इसकी अध्यक्षता की है के चंद्रू, जो कि हाई कोर्ट जज हैं। तो जो कॉलेज में या फिर स्कूल्स में जो कास्ट बेस्ड या कम्युनिटी बेस्ड वायलेंस होता है उसको किस तरह से अवॉइड किया जा सके, इसके संबंधित गाइडलाइंस इस कमेटी ने अपनी सौंपी है तमिलनाडु गवर्नमेंट को। तो कई सारी रिकमेंडेशंस हैं, उनमें से कुछ जैसे मैं आपको बता दूं कि जो कलर रिस्ट बैंड्स होते हैं, ठीक है, वो बैन कर दिए जाएं, और जो और भी कोई कास्ट मार्कर्स होते हैं स्टूडेंट्स द्वारा यूज़ किए जाते हैं वो बैन होने चाहिए। Social justice students force S J S F बनाई जाना चाहिए हर कॉलेज में और स्कूल्स में। साथ ही ये बताया कि जो हायर सेकेंडरी क्लासेस हैं उनमें शेड्यूल कास्ट स्टूडेंट्स के लिए साइंस कोर्सेज में रिजर्वेशन होना चाहिए और कोई भी स्कूल अपने नाम से पहले कास्ट प्रीफिक्स यूज़ ना करे, कास्ट जाति सूचक नाम ना लिखे अपने स्कूल के आगे। आपको बता दें ये कमेटी अगस्त 2023 में फॉर्म की गई थी, जब दो दलित चिल्ड्रन के उनके घर में जो है सिक्स माइनर्स द्वारा अटैक किया गया, ठीक है, तो ये जाति संबंधित एक अटैक हुआ था, तो उसी को देखते हुए ये कमेटी बनाई थी तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये।
Who has been appointed as the commissioner of the Municipal Corporation of Delhi MCD? Delhi Nagar Nigam MCD के आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है अश्विनी कुमार। आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने आईएएस ऑफिसर अश्विनी कुमार को म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली का कमिश्नर नियुक्त किया है और ये इस पद पर ज्ञानेश भारती को सक्सीड कर रहे हैं। आपको बता दीजिए जो एमसीडी है ये one of the three municipalities है दिल्ली में, ठीक है। दिल्ली में जो तीन म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं उनमें से एक म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली भी है। अदर दो कौन सी हैं? एक तो न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल काउंसिल जो कि न्यू दिल्ली एरिया को एडमिनिस्टर करती है और दूसरी है दिल्ली कैंटमेंट कैंटमेंट बोर्ड, ठीक है, जो दिल्ली कैंट एरिया को एडमिनिस्टर करती है। लेकिन ये जो है इसमें से लार्जेस्ट है जिसके बारे में पढ़ रहे हैं अभी, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली, और ये ऐसी म्यूनिसिपैलिटी है दिल्ली में जिससे पीपल द्वारा इलेक्ट किया जाता है। Which organization has CERT in joint hands with to provide to promote cooperation in cyber security for the financial sector? वित्तीय क्षेत्र के लिए साइबर सुरक्षा में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए C E R T dot in ने किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा मास्टर कार्ड। आपको जाना चाहिए जो Indian computer emergency response team यानी कि सी ई आर टी इन है, इसने मास्टर कार्ड के साथ साझेदारी की है ताकि फाइनेंशियल सेक्टर में साइबर सिक्योरिटी संबंधित कोऑपरेशन किया जा सके और कोई भी इंफॉर्मेशन है उसको साथ में शेयर किया जा सके। The two entities have signed a memorandum of understanding under which they will leverage their shared expertise with regards to finance sector in the fields of cyber security incident response, capacity building, sharing cyber threat intelligence specific to finance sector and advanced malware analysis. तो फाइनेंस सेक्टर में जो भी कोई अगर साइबर सिक्योरिटी संबंधित प्रॉब्लम आती है तो दोनों मिलकर उस पर कार्य करेंगे। सी आर टी आप सभी जानते हैं गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ministry of electronics and information technology government of India के तहत आती है और जो section seventy B of information technology act 2000 है उसके तहत कोई भी साइबर साइबर संबंधित कोई इंसिडेंट होता है तो उसको यही देखती है C R T in. Which money transfer service providers has India Post Payments Bank partner with to offer remittance services? India Post Payments Bank ने प्रेषण सेवाएं प्रदान करने के लिए किस मनी ट्रांसफर सेवा प्रदाता के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन डी है रिया मनी ट्रांसफर। देखिए इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक ने रिया मनी ट्रांसफर रिया के साथ पार्टनरशिप की है। जो ये रिया मनी ट्रांसफ़र है ये cross border money transfer company है और यूरोनेट वर्ल्ड वाइड की ये सब्सिडरी है। इस पार्टनरशिप के तहत जो international inward money transfer service है वो अवेलेबल रहेगी पच्चीस हज़ार पोस्ट ऑफिस पर और धीरे धीरे इसको एक लाख पोस्ट ऑफिस पर भी अवेलेबल करा दिया जाएगा। इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक की अगर हम बात करते हैं, इसे department of post ministry of communication के तहत इस्टेब्लिश किया गया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसमें 100% ओनर है और इसको लॉन्च किया गया था 1 सितंबर 2018 को और इसके एम डी एंड सी हैं आर विश्वेश्वरन।
Which edition of World Food India will be held in 2024? World Food India का कौन सा संस्करण 2024 में आयोजित किया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन बी है थर्ड। देखिए वर्ल्ड फूड इंडिया का थर्ड एडिशन जो है आयोजित किया जाना है आने वाले समय में। तो उससे पहले Union Minister of Food Processing Industries Chirag Paswan और Union Minister of State for Food Processing Industries and Railways Ravneet Singh, इन्होंने वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 के लिए एक वेबसाइट और मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। आपको बता दीजिए वर्ल्ड फूड इंडिया है, ये इंडिया का लार्जेस्ट फूड इवेंट है और 19 से 22 सितंबर 2024 के बीच में आयोजित किया जाएगा। What is the total outlay for the viability gap funding scheme for offshore wind energy projects? अपतटीय, अ, अपतटीय पवन ऊर्जा परियोजनाओं के लिए व्यवहार्यता अंतर वित्त पोषण योजना का कुल परिव्यय कितना है? सही आंसर ऑप्शन बी है चौहत्तर सौ तिरपन करोड़ रुपए। देखिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, थोड़े बोरिंग होते हैं स्कीम वाले, लेकिन होते महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सही आंसर इसमें क्या बताया मैंने आपको, बी चौहत्तर सौ तिरपन करोड़ रुपए। देखिए यूनियन कैबिनेट ने जो ऑफशोर विंड एनर्जी प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए वायबिलिटी गैप फंडिंग स्कीम को अप्रूव कर दिया है। टोटल बजट रहेगा चौहत्तर सौ तिरपन करोड़ रुपए, जिसमें कि अड़सठ सौ तिरपन करोड़ रुपए one gigawatt offshore wind energy projects के लिए है, जो कि गुजरात और तमिलनाडु में बनाए जाएंगे। वहीं छह सौ करोड़ रुपए इन दो पोर्ट्स के अपग्रेडेशन के लिए है। जो ये वायबिलिटी गैप फंडिंग स्कीम है, ठीक है, ये National Offshore Wind Energy Policy जिसे 2015 में नोटिफाई किया गया था, उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और Ministry of New and Renewable Energy nodal ministry है इन प्रोजेक्ट्स के लिए। अब ये वायबिलिटी गैप फंडिंग स्कीम क्या होती है? देखिए कुछ ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स होते हैं जो इकोनॉमिकली तो जस्टिफाइड हैं, यानी कि उन पर पैसा लगाना जो है सही है, ठीक है, आगे जाके जो है काम के प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं, लेकिन जो है उनके लिए फाइनेंस की सुविधा पूरी नहीं हो पा रही है। आ रही बात समझ में? लिखा है ना, but fall marginally short of financial viability. तो उसके लिए क्या होता है कि प्राइवेट सेक्टर को जो है उसमें इंक्लूड कर दिया जाता है, लेकिन जो टोटल ये जो वायबिलिटी गैप फंडिंग होती है, यानी कि प्राइवेट सेक्टर के तहत जो, जो फंडिंग इसमें की जाती है, ठीक है, वो टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट के 20% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। हालांकि गवर्नमेंट डिसाइड कर सकती है कि 20% से भी क्रॉस की, अ, फंडिंग कराई जा सके प्राइवेट सेक्टर से, ठीक है, तो उसको बोलते हैं वायबिलिटी गैप फंडिंग, यानी कोई प्रोजेक्ट इकोनॉमिकली जस्टिफाइड है लेकिन उसके लिए पैसा नहीं है। The Union Cabinet has approved the development of Lal Bahadur Shastri International Airport in which city? पूछ रहे हैं कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस शहर में लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के विकास को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा वाराणसी।
आपको जानना चाहिए कि यूनियन कैबिनेट ने एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के उस प्रपोजल को अप्रूव कर दिया है जिसमें एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने कहा है कि हम लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाराणसी को डेवलप करेंगे और उसमें जो है न्यू टर्मिनल बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट की जाएगी, एप्रॉन एक्सटेंशन किया जाएगा, रनवे एक्सटेंशन किया जाएगा, parallel taxi track and allied works उसमें किए जाएंगे। आपको बता दें एस्टिमेटेड जो कॉस्ट आने वाली है इस पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट की वो अट्ठाईस सौ उनहत्तर दशमलव छः पाँच करोड़ रुपए आने वाली है। Over what period will the National Forensic Infrastructure Enhancement Scheme be implemented? राष्ट्रीय फोरेंसिक अवसंरचना संवर्धन योजना किस अवधि में लागू की जाएगी? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा दो सौ, दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार उनतीस। महत्वपूर्ण स्कीम है ये सब, ठीक है, हाल ही में इन्हें मंजूरी मिली है। देखिए यूनियन कैबिनेट ने मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का जो प्रपोजल है सेंट्रल सेक्टर स्कीम के लिए, जिसका नाम है national forensic infrastructure enhancement scheme, इसको अप्रूव कर दिया है। टोटल बजट कितना रहेगा? बाईस सौ चौवन दशमलव चार तीन करोड़ रुपए। और किस पीरियड के लिए, अ, जो है इसको लागू किया जाएगा? दो हज़ार चौबीस पच्चीस से दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस के लिए। अच्छा, इसके जो स्कीम के मेन कंपोनेंट्स हैं वो देख लेते हैं। Establishment of campuses of the national forensic science university in the country. तो जो नेशनल फोरेंसिक साइंसेज यूनिवर्सिटी है इसके कैंपसेस इस्टेब्लिश किए जाएंगे देश भर में, और सेंट्रल फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज पूरे देश भर में इस्टेब्लिश की जाएंगी। और जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है दिल्ली कैंपस का, जो ये नेशनल फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी का जो दिल्ली कैंपस है, इसका जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको भी इन्हेंस किया जाएगा। To the point questions and उनके आंसर्स देख लेते हैं। Hanuman Beniwal is the founder and president of which party? Answer is Rashtriya Loktantrik Party. Cyclone Hidaya landed on which country's coastline, coastline in May 2024? Answer is Tanzania. India set to be the sixth country to have its own deep sea mission. Developing countries trading scheme was introduced by which country last year? Answer is United Kingdom. Which seat did Dale, uh, which seat did jailed Sheikh Abdul Rashid aka Engineer Rashid win from in the 2024 Lok Sabha election? Answer is Jammu and Kashmir's Baramulla parliamentary constituency. आप ऐसे कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते ही रहिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। चलिए आज के क्वेश्चन एंड, uh, क्वेश्चंस देख लेते हैं। इनके आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में, uh, प्रोवाइड कराने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप आंसर कीजिएगा। In which year did the Dalai Lama go into exile? Where did BRICS foreign ministers meeting 2024 held? Which agency released World Energy Investment Report 2024? Edelweiss Tokyo Life Insurance has officially rebranded itself as what? A report by Canada's Parliamentary Committee accused which country of being a threat to its democracy? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की आप कोशिश किया कीजिए, यही आपसे रिक्वेस्ट रहती है। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं।
दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.